है तो आपको इस एक इलायची से एक्सरसाइज इसको कॉटन ऐसे करके अच्छे से ऐसे स्प्रे कर।
हमको कुछ अच्छा नहीं लगा। Hey guys, welcome back to my channel. हम लड़कियां ज़्यादातर अपना फोकस करते हैं हमारा एक्सटर्नल ब्यूटी पे और हमारे इंटरनल ब्यूटी पे हम लोग फोकस नहीं करते। मैं female hygiene के बारे में बात करना चाहती हूँ क्योंकि female hygiene बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ओवरऑल आपका पर्सनालिटी पे, ओवरऑल एट्रैक्टिव आपका पर्सनालिटी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है female hygiene को मेंटेन करना और इसके बारे में बात भी करना, क्योंकि हम लोग ना female hygiene के बारे में बात ज़्यादातर नहीं करते, हमारे बड़े के सामने भी बात नहीं करते, हमारे दोस्तों के साथ भी हम लोग बात नहीं करते, हम लोग थोड़ा झिझकते हैं, बात नहीं करते। पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ के बारे में डिस्कस करना। जब हम लोग टीनेज होते हैं तब से ही हम लोगों को बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना ही पड़ता है। आप लोग समझ रहे हो मैं क्या बोल रही हूँ। जैसे कि आपने बहुत अच्छे से ड्रेसअप करके, बहुत आप किसी को देखोगे बहुत अच्छे से ड्रेसअप करके है, मेकअप करके है, सब कुछ ठीक है, बट वही बंदा बंदी आपके सामने जब आता है तब का अजीब सा एक स्मेल मिलता है, आप बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हो, तब उसका जो पर्सनैलिटी है वो यहाँ से यहाँ तक आ जाता है। सो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है ओवरऑल चीज़ को समझना एंड एक्सटर्नल के साथ साथ इंटरनल female hygiene जो है उसको मेंटेन करना। और गर्ल्स में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी होती है। सो आज आप लोगों के साथ मैं 10 टिप्स शेयर करूंगी जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, पूरा ओवरऑल पर्सनालिटी को आप लोग निखार सकोगे और आप लोगों को भी बहुत सारा चीज़ जानने को मिलेगी। और हम लोग आज खुल के बात करेंगे female hygiene के बारे में। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। Tip number 1, dental hygiene. Dental hygiene बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। जब भी हम लोग किसी से बात करते हैं तो हमारे जो पर्सनालिटी, जो इम्प्रेशन होता है, कहीं ना कहीं हमारे बोलने के वे से होता है। अगर माउथ से कुछ गंदा सा बदबू आता है, कुछ ओडोर आता है, तो बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग भी फील होता है। पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई कोई सोचता है, जैसे कि बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि रेगुलर बेसिस में ब्रश तो कर ही रहे हैं पर फिर भी ओडोर आता है, स्मेल होता है, कुछ भी खाते हैं फिर भी आता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो कहीं ना कहीं छोटा छोटा चीज़ हम लोग मिस करते हैं, हम लोग ध्यान नहीं रखते हैं। जैसे कि आप रेगुलर बेसिस में जब ब्रश कर रहे हो तो प्रॉपरली उसको क्लीन करना है। आपने नोटिस किया होगा आपका जो टंग है, जो जबान है, उसमें एक वाइट सा लेयर आ जाता है जिसको हम लोग क्लीन करते नहीं है, सिर्फ दांत में ही घस घस करके ब्रश कर लिया, that's it, हो गया। बट ऐसा नहीं करना है। जस्ट 10-20 रुपया में टंग क्लीनर मिल जाता है। सो टंग क्लीनर से अच्छे से आपको अपना जो <laughs> टंग है उसको अच्छे से क्लीन करना है। तो आप रेगुलर बेसिस में इसको ज़रूर फॉलो करें। अगर आपके माउथ से बहुत ज़्यादा बदबू आ रहा है, ओडोर आ रहा है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो हमें एक इलायची को ज़रूर कैरी करें, जैसे कि मैं करती हूँ। जस्ट एक इलायची को अपने माउथ में रखना है जैसे कुछ नहीं, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसको आप कभी भी अपने आप एक इलायची अपने बैग में थोड़ा सा एक छोटा सा डब्बे में अपने इलायची को कैरी करा कीजिए, क्योंकि च्युइंग गम जो होता है उसमें शुगर भी होता है और मैं उसको सजेस्ट नहीं करूँगा हमेशा बकरे के जैसा मुंह में चबाना, वो मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेट लगता है। सो मैं तो ये सारी चीज़ नहीं करती हूँ। मैं माउथ क्लीनर को ज़रूर यूज़ कीजिए, ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। माउथ क्लीनर को आप कभी भी थोड़ा सा ढक्कन में ले लिया, माउथ फ्रेशनर से इंस्टेंट आपका माउथ क्लीन हो जाता है। और इसको भी आप कहीं पे भी कैरी कर सकते हो, जैसे कि बैग में रख लिया, कॉलेज जा रहे हो, कहीं पे भी जा रहे हो, आप कैरी कर सकते हो। आपको जब अपने जब ब्रेकफास्ट लंच व्हाटएवर आप बाहर में कुछ भी कर रहे हो तो इससे आप क्लीन भी कर सकते हो, तो इससे भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। टीथ को हमेशा क्लीन करो अच्छे से, 2 टाइम अपने माउथ को अच्छे से आप ब्रश करें एंड सोने से पहले कुल्ला करके ही आप सोए। तो ये सारे छोटे छोटे चीज़ अगर ध्यान में रखते हैं तो हमारे जो माउथ में स्मेल रहता है ये सारी चीज़ नहीं होती। सो मेरा सेकेंड टिप है ईयर क्लीनिंग। ईयर क्लीनिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, पर हम लोग उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। आप लोगों ने नोटिस किया होगा हमारे ईयर्स के भी आसपास में बहुत ज़्यादा हेयर रहता है, जिसके कारण हमारे जो कान है तो काला दिखता है, फेस तो बहुत ज़्यादा चमक रहा है। एक ऐसे ही फेस रेजर ले लेना है, ज़्यादा कुछ नहीं। फिर उसके बाद अपने ईयर्स को एकदम ध्यान से आस्ते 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 धीरे धीरे से हेयर रहेगा वो हेयर निकल जाएगा। भी कान के यहाँ पे भी किसी किसी का बहुत ज़्यादा बाल रहता है, यहाँ तक तो ऐसे उठ उठ के आता है, कितना ज़्यादा गंदा लगता है। कान में बहुत ज़्यादा पेन होता है, कान में बहुत ज़्यादा मैला जमा हो जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, जो बड्स आता है हम लोग इसको डाल के ऐसा ऐसा करके उसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो उससे क्या होता है कि आपके अंदर की तरफ और ज़्यादा पुश होता है, कहीं ना कहीं दर्द होता है। तो ऐसा कभी मत करें, इससे आपको कान में इन्फेक्शन भी होता है। सरसों का तेल, यस गाइस, सरसों का तेल जो मस्टर्ड ऑयल है तो उसको लेना है। तो ऐसे जो ड्रॉप आता है मस्टर्ड ऑयल को ले लेना है, ऐसा ड्रॉप में लेके 2 ड्रॉप ऐसा करके फिर आपको ऐसे ही रहना है, इस तरफ रहना है आपको ऐसे, जस्ट कुछ नहीं, 5 से 7 मिनट आप ऐसे ही स्टे करो। आपके कान में जितने सारे गंदगी रहेगी, आपके कान में अगर कुछ दर्द है, कुछ मतलब आपको थोड़ा सा बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। एंड आप देखोगे जब वो आप जब अपने सर को जब टर्न करोगे ना, जब सीधा करोगे ना, तो गरम गरम थोड़ा सा आपको फील होगा, ऑयल जो रहेगा वो निकल जाएगा। सो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो कानों में ना बट को ना ऐसा ना खुदेड़ना बंद करो, क्योंकि ये आपका कान है और कुछ नहीं है, तो यहाँ से जंग करके कोई फ़ायदा नहीं है। इसको बहुत ही आराम से, क्योंकि कान इतना ज़्यादा सेंसिटिव है तो उसमें कुछ भी डाल के, मैंने तो ये भी देखा है जो बॉबी पिन होता है सर का या फिर जो सेफ्टी पिन होता है उससे भी लोग इसके साथ छेड़खानी करते हैं। तो ऐसा कभी मत करना, कभी भी नेवर। कान के जो साइड में होता है बहुत ज़्यादा डेड सेल जमा हो जाता है, उसके कारण कान भी बहुत ज़्यादा डार्क और डल लगता है। एक आपको कॉटन का रुमाल अगर हो तो वैसे हैंकी ले लीजिए और कुछ नहीं, फिर टॉवल को थोड़ा सा गीला करने के बाद अपने कानों पे अच्छे से इसको क्लीन करना है, ऐसे करके अच्छे से। और आपका जो हेयर है वो हेयर अगर रिमूव हो जाएगा उसके बाद आप देखोगे कान में आप कुछ भी पहनोगे तो वो बहुत निखर के आएगा और आपको भी बहुत ज़्यादा अच्छा और कॉन्फिडेंट फील होगा। 3 नंबर टिप्स है ब्रेस्ट साइज। सो क्या होता है ना, हम गर्ल्स में से जो मतलब जो ब्रेस्ट का प्रॉपर अगर शेप ना हो तो बहुत ज़्यादा अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। मैं भी अपना मतलब मैं अपना पर्सनल मेरा एक जर्नी है जो मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ किया है, बहुत मतलब मैंने इस चीज़ में बहुत ज़्यादा वर्क किया है। तो उसके लिए मैं अभी अगर बोलने जाऊँ तो ये घंटों का वीडियो बन जाएगा, उसके लिए मैं एक अलग सा सेपरेट वीडियो बना लूँगी। पर जो रहता है इम्पॉर्टेंट होता है, जो हम लोग जो ब्रा यूज़ करते हैं तो ब्रा में आपको हमेशा इस क्वालिटी का ब्रा यूज़ कर, आपको हमेशा ऐसे ही ब्रा यूज़ करना है। ये एकदम से न्यू है क्योंकि मैंने जस्ट आज ही रिसीव हुआ है, मैंने जीवामी से ऑर्डर दिया है। तो आपको इस पैटर्न का ब्रा यूज़ करना है क्योंकि इस पैटर्न अगर आपका ब्रेस्ट साइज बहुत मतलब उस हिसाब से नहीं है जैसा आप चाहते हो, तो अगर आप ऐसा ब्रा अगर आप वेयर करते हो तो आपको एक प्रॉपर शेप मिल जाता है। टेम्पोररी बेसिस ही सही, एक टेम्पोररी बेसिस में एक प्रॉपर शेप मिल जाता है। एंड आप देखोगे इसमें कोई वेयर नहीं है, इसमें जो एक जो वेयर नहीं होता है, एक वेयर इस ब्रा में देखोगे एक वेयर होता है तो वो नहीं है। क्योंकि आप हमेशा हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जो कपड़ा ड्रेस खरीदते हैं उसमें ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करते हैं, बट आपको ब्रा में इनवेयर में भी सेम वैसे ही अच्छा ब्रांड का लेना है और ये सब में भी पैसा इन्वेस्ट करना है, क्योंकि गुड क्वालिटी का लोगे तो आपको बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है और बहुत ज़्यादा अच्छा भी रहता है। एंड ब्रा पहन के प्लीज़ रात में कोई सोना मत, क्योंकि उससे क्या होता है ना, जैसे कि ये दो साइड है आपके, यहाँ पे मैंने मैंने ऐसा बहुत देखा है, मेरा फ्रेंड सर्कल्स में भी है, यहाँ पे ब्लैक एक दाग पड़ जाता है क्योंकि डेड सेल जमा हो जाता है ना, यहाँ पे पसीना आता है, डेड सेल जमा हो जाता है। ऑल टाइम अगर ब्रा पहन के रहते हो तो आप कहीं ना आपको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल भी होता है, आप अच्छे से ब्रीथ भी नहीं ले पाते हो। एंड डे के टाइम पे मैं घर पे जो वेयर करती हूँ, मैं ब्रा यूज़ तो नहीं करती हूँ, पर जॉइंट फैमिली में रहते हो तो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाता है विदाउट ब्रा घूमना। ये नेचुरल चीज़ है, सबके घर में ही मम्मा पापा भाई बहन सबको ही रहता है। सो घर में जो मैं पहनती हूँ, घर में मैं ब्रा तो नहीं पहनती हूँ, पर इस टाइप का जो इसको ब्रा बोलते हैं मुझे पता नहीं है, पर ये इस टाइप का ये मैं पहनती हूँ। ये भी मैंने जीवामी से ही लिया है। सो ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, जस्ट क्रॉप टॉप के तरह ही है, इसमें कोई पैडेड नहीं है, जैसे कि देख पा रहे हो आपको कोई पैडेड नहीं। ये फ्री आप इसका साइज भी बहुत आता है, फ्री साइज का भी आता है, स्मॉल मीडियम एक्स्ट्रा 4XL सब कुछ होता है और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। जब भी आप पहनोगे आपको बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील होता है। आपको वो जो एक जो कॉन्फिडेंट नहीं होता है कि कोई घर पे है चले जाए, वो नहीं होगा। आप आराम से घर पे इसको पहन सकते हो। पर नाइट में जब भी आप सोएंगे ना आप इसको वेयर करोगे ना आप ब्रा वेयर करोगे, आप दोनों को रिमूव करके अपने आप को बहुत ही फ्री करके ब्रीथ लेने दोगे और आराम से आप स्लीप करोगे। Tip number 4, underarm clean, underarm hygiene. So underarm को क्लीन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आप अगर अंडर आर्म पे चाहो तो shaving भी कर सकते हो या फिर आप वैक्सीन भी कर सकते हो। shaving करने से क्या होता है, बहुत जल्दी जल्दी ग्रोथ होता है और वैक्सीन करने से एटलीस्ट 15 दिन 20 दिन बाद बाद थोड़ा सा कम या फिर 1 मंथ तक डिपेंड करता है कि किसका कितना ग्रोथ है। जो बदबू आता है वो भी नहीं आएगा, आप फ्रेश दिखोगे। क्योंकि क्या होता है ना, कभी कभी हम लोग अगर छोड़ देते हैं, क्लीन नहीं करते हैं, फिर हफ्ता भर भी आप क्लीन नहीं करोगे तो उससे क्या होता है, आप जब भी कोई टी शर्ट पहनते हो, कोई भी अगर ड्रेस पहनते हो, आपने देखा होगा कि आपका अंडर आर्म में बहुत ज़्यादा एक अजीब सा स्मेल आता है, उसके साथ साथ यहाँ पे दाग भी पड़ जाता है, जिससे बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगता है। बहुत ज़्यादा आप कहीं पे भी जाओगे तो एम्बैरेसिंग भी बहुत ज़्यादा फील होता है। या फिर आप मेट्रो कहीं पे भी जा रहे हो, अपने ऊपर में हाथ को खड़ा कर रहे हो, यहाँ पे आपका अजीब सा बाल छोटा छोटा भी निकला होगा। अगर आप क्लीन नहीं कर रहे हो प्रॉपरली, अपने अगर स्लीवलेस पहना है तो आपको बहुत ज़्यादा ऑकवर्ड फील होता है एंड सामने वाले को भी देखने में अच्छा नहीं लगता है। कोई किसी का अगर नज़र पड़ जाता है तो बार बार आपको ही घूरता रहता है। तो ये सारे चीज़ों के लिए मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि आप लोग कोशिश करें जब भी आप लोग नहाए हर 2 दिन में एक बार आप लोग shaving कर लें। मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ रेज़र, क्योंकि ये ज़्यादा मेरे लिए ज़्यादा ये हेल्पफुल होता है, क्योंकि मैं इसको हर 2-3 दिन बाद बाद ही रेज़र को मैं यूज़ करती हूँ। और वैक्सीन मैं अकेला नहीं कर सकती हूँ क्योंकि उसके लिए कोई और एक बंदा या फिर कोई और एक चाहिए जो मेरा जो स्ट्रिप को खींचे, तो वो मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता है और पार्लर जाना मेरे लिए एकदम से पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं अंडर आर्म रेजर यूज़ करती हूँ। इसे यूज़ करना तो बहुत ज़्यादा ईजी है। टिप नंबर 5 है हमारे Belly button. Belly button के बारे में लोग उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, जबकि इतना नहीं पता है कि Belly button में हमारे जितना सारा बॉडी में बैक्टीरिया है वहीं पे ही ज़्यादातर होल्ड करके रखते हैं। क्या होता है ना कि हम लोग सोचते हैं कि हम लोग ने तो नहा लिया है तो वो भी क्लीन ही हो जाएगा, या फिर हम लोग सोचते भी नहीं है। पर Belly button में क्या होता है ना, ज़्यादातर वहाँ पे बैक्टीरिया होल्ड भी करता है। कभी कभी आपने देखा ही होगा या फिर किसी किसी के साथ होता ही होगा, जैसे कि मेरे साथ पहले होता था कि थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का दर्द भी करता है और अच्छा भी नहीं लगता। अगर आप क्रॉप टॉप पहन रहे हो, शॉर्ट ड्रेस पहन रहे हो, या फिर आपका बेली लहंगा साड़ी कुछ भी पहन रहे हो और आपका Belly button में गंदा थोड़ा सा मैला वहाँ पर रहता है तो आपको बहुत ज़्यादा अनकम्फर्टेबल भी रहता है और अच्छा भी नहीं लगता है। तो हमेशा अपना Belly button को क्लीन रखना है, या फिर आप ऑयल से क्लीन कर लो या फिर गीला टॉवल से क्लीन कर लो। Tip number 6, wear cotton panty. जैसे कि हम बहुत सारे लड़कियों का शौक होता है फैंसी फैंसी, आजकल बहुत ज़्यादा पैंटी वगैरह मिलने लगा है, वो सारी चीज़ तो चलो ठीक है, शौक के लिए आप कभी कभी वेयर कर सकते हो, पर अब रेगुलर बेसिस में कोशिश कीजिए कि आप कॉटन का पैंटी यूज़ करने से उससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा ब्रीदेबल रहेगा। और क्या होता है ना कि हम लोग जैसे पूरा दिन अगर आप पैंटी पहन के रहते हो तो आपने देखा होगा कि वो जगह वेजाइना थोड़ा सा हम लोगों का इचिंग होता है, अनकंफर्टेबल रहता है, किसी किसी का छोटा छोटा पिंपल्स भी निकलता है, ये सारी चीज़ होता है। एंड कोशिश करें कि आप जब भी नहाए तो जो इंटीमेट वॉश है उससे क्लीन करें। वैसे तो ना भी करोगे तो चलेगा, पर मैं तो सजेस्ट करूँगी कि क्लीन ही कर ले तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि हम लोग बाहर भी जाते हैं तो बाहर पे जाते हैं तो ऐसा है कि बाहर में भी आप जा रहे हो, कोई वॉशरूम यूज़ कर रहे हो तो उसके साथ साथ और 2-4 भी यूज़ कर रहे हैं तो उससे भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। किसी किसी का जैसे फेस में पिंपल होकर जैसे पक जाता है, किसी किसी का वजाइना में भी पिंपल होता है, जिसको बोलते हैं हम लोग फोड़ा भी बोलते हैं, एकदम बड़ा सा बहुत दर्द होता है, पक जाता है। तो ये सारे चीज़ हम लोग किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, ना अपने दोस्त को बोल सकते हैं, ना मम्मी को, पापा का तो छोड़ ही दो, हम लोग बोलते नहीं, शर्माते हैं। तो ये सारे चीज़ के लिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि आप लोगों को अगर ऐसा प्रॉब्लम हो तो इसको यूज़ करो, ये बहुत आपको हेल्प मिलेगा। और ऐसे ही आप लोगों को वैसे भी ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है अपने वजाइना का। आप लोग इस टाइप का कॉटन पैंटी यूज़ कर सकते हो, फैंसी कभी कभी यूज़ कर लो, पर डेली वेयर के लिए ऐसे ही सॉफ्ट सा कॉटन पैंटी, ये मैंने जीवामी से लिया है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहते हो और आपका वजाइना बहुत ज़्यादा ब्रीथ नहीं मिलता है, क्लीन और फ्रेश है। और आपको नेक्स्ट टिप बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है white discharge. बहुत सारा गर्ल्स को white discharge होता है एंड ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है। किसी किसी का बहुत ज़्यादा अगर होता है तो आप लोग पहला तो डॉक्टर के पास जाइए, उसके साथ डॉक्टर के साथ डिस्कस करें कि उसके साथ आपको क्या करना है, क्योंकि white discharge ऑल टाइम अगर होता रहेगा तो वो भी आपको कहीं ना कहीं मेंटली इफेक्ट करता है, इरिटेट भी करता है एंड आपको वजाइना से भी बहुत ज़्यादा वहाँ से कहीं ना कहीं स्मेल भी आता है। पैड आता है, पर पैड जो होता है जो white discharge के लिए है वो बहुत ज़्यादा स्मॉल स्मॉल होता है एंड बहुत ज़्यादा थिन होता है। तो उस पर जो पैंटी होता है, पैंटी में आप बहुत अच्छे से उसको अच्छे से लगा के अच्छे से सेट करने के बाद उसके यूज़ कर सकते हैं। पर ये परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। आप कब तक ऐसा करेंगे? आपको अगर white discharge का प्रॉब्लम है तो आप कब तक ऐसे करेंगे? ये तो बस चलो हो गया है तो ये तो थोड़ा बहुत जुगाड़ू टाइप हो गया कि आपने थोड़ा टाइम के लिए कर लिया है, बट इसको आपको एकदम जड़ से ख़त्म करना है। इसके लिए मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगी, पहले आप लोग डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें, क्योंकि गायनेक के साथ कंसल्ट करेंगे तो आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है उसके वजह से आपका white discharge हो रहा है। और सबको पता है कि नहीं पता नहीं है, पर ज़्यादा अगर white discharge होता है तो आपका बॉडी का जो कैल्शियम है वो भी कहीं ना कहीं निकल जाता है, जिसके वजह से आपका ओवरऑल हेल्थ में भी इफेक्ट होता है। सो मैं यही पहले सजेस्ट करूँगी कि आप लोग डॉक्टर के पास जाए। नेक्स्ट टिप्स है clean your nails. Nails clean करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने देखा ही होगा बहुत सारा गर्ल्स को शौक है लॉन्ग लॉन्ग नेल रखने का, पर यह भी है कि कोई कोई मेंटेन नहीं कर पाता है सही से, क्योंकि इसको भी मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नेल्स तो रख लिया, पीछे देखोगे तो बहुत ज़्यादा गंदा रहता है, काला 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 रहता है। और बहुत सारा गर्ल्स को मैंने ऐसे भी देखा है जैसे खाना खा लिया, योलो योलो पीला पीला हल्दी वल्दी ये सारी चीज़ रहता है, तो ये सारी चीज़ कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लगता है। अगर आप नेल्स रख रहे हो तो उसको अच्छे से उसको मेंटेन करो, प्रॉपर उसको क्लीन करो आप। और अगर आपको नहीं हो रहा है तो मेरे जैसा छोटा छोटा कर लो, क्योंकि क्लीन रखती हूँ, आप जैसे देख सकते हो प्रॉपर एक शेप में रखती हूँ, क्योंकि आप ये सारी चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं आपका पूरा पर्सनालिटी पे। जैसे कि हम लोग उतना ध्यान नहीं देते, पर आप एक बार सोचो, आप अगर कहीं पे इंटरव्यू में जा रहे हो, किसी से बात कर रहे हो, कि कोई मीटिंग है या फिर कोई गेट टुगेदर में जा रहे हो, हम लोग जब बात करते हैं ज़्यादातर हम लोग ऐसे हाथ को हिला हिला के बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं आपका नेल्स शो करता है। अगर आपका लॉन्ग नेल्स है तो वो भी अगर प्रॉपरली अच्छे से मेंटेन कर रहे हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहता है। या फिर अगर आपको नेल्स नहीं रखना है, अगर ऐसे ही सिंपली आपको कट करना है तो वो भी प्रॉपर क्लीन होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पे पूरा काला काला दिखे या फिर बहुत ही रूखा सूखा रहे या फिर हाइड्रेट ना रहे या फिर प्रॉपर एक शेप में ना रहे, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो नेल्स हमेशा क्लीन रखना चाहिए, क्योंकि जब भी हम लोग बात करते थे ऐसे ही हाथ को इधर उधर करके ही बात करते हैं, लोग हमारे ये छोटे छोटे चीज़ को नोटिस करता है। ये पूरा ओवरऑल पर्सनालिटी पे भी हमारा बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। सो हमें नेल्स को हमारे क्लीन करना है। तो नेल्स को क्लीन करने के लिए ज़्यादा कुछ मैं नहीं करती हूँ, बस जो ब्रश है जो मैं यूज़ नहीं करती, जो टूथ ब्रश है जो यूज़ नहीं करते हैं, तो वो क्या करती हूँ मैं ऐसे ही अपने नेल्स को लेके जब भी मैं नहाती हूँ अच्छे से इसको ऐसा करके घिस घिस के साफ कर लेती हो जाएगा और बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और आपको भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा, आपको ऐसा ऐसा करके बात करने में भी बहुत ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस मिल जाएगा। सो ये छोटे छोटे चीज़ को हम लोगों को ध्यान रखना है। वजाइना टेक केयर, बहुत सारे मैंने आजकल देखा है वजाइना के लिए कि उसको ग्लो करने के लिए, ब्राइटन करने के लिए, फेयरनेस करने के लिए बहुत सारा क्रीम निकल गया है, बहुत सारा सीरम निकल गया है, बहुत सारा चीज़ ऐसा हो रहा है। आप ये सारे चीज़ में मार्केटिंग टीम में आपको नहीं जाना है, क्योंकि ऐसा कुछ होता नहीं है। हमारा जो वजाइना है वो अपने आप में क्वीन है, वो जैसे भी है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो उसके लिए बहुत ही एक्स्ट्रा कुछ यूज़ करना नहीं है। एंड लास्ट टिप्स है वो है हमारे हेयर। कभी कभी आप लोगों ने देखा ही होगा कि हमारे हेयर से बहुत ज़्यादा स्मेल आता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो जाता है। तो कोशिश करें कि हफ्ते में एटलीस्ट 3 दिन शैम्पू करें। अगर 3 दिन नहीं हो पा रहा है तो 2 दिन तो ज़रूर करें। बहुत कोई को मैं देखती हूँ कि 10 दिन 10 दिन तक शैम्पू नहीं कर रहे हैं या फिर हफ्ते में 1 दिन करते हैं। बहुत ज़्यादा मतलब हेयर में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ होता है या फिर हेयर से बहुत ज़्यादा स्मेल आता है। तो आप लोगों को मैं एक टिप्स दूंगी, आप लोग जब भी कोम करोगे, जस्ट कोम में आप कोई भी आपका जो परफ्यूम है जो आप यूज़ करते हो उसको कोम में अच्छे से ऐसे स्प्रे कर लेना है। उसके बाद जब आप अपने हेयर को अच्छे से, आपका हेयर बहुत ज़्यादा फ्रेश लगेगा, आपके हेयर में बहुत अच्छे से खुशबू आएगी। आप जब भी कहीं से भी गुजर रहे होंगे तो कुछ नहीं तो आपका अगर परफ्यूम बहुत ज़्यादा अच्छा परफ्यूम है तो एक बार तो मुड़ के देखेगा कि कौन सी लड़की गई है भाई, क्योंकि बहुत अच्छा ये हैक बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इसको आप लोग ज़रूर ट्राई करें और कोशिश करें अपने हेयर को भी बहुत अच्छे से क्लीन रखने के लिए। तो I hope आज मैंने कुछ छोटा छोटा टिप्स आप लोगों के साथ शेयर किया है जो हमारे फीमेल हाइजीन के लिए है। ये सारे छोटे छोटे टिप्स को अगर हम लोग फॉलो करेंगे, हमारे डे टू डे लाइफ में अगर ये सारे चीज़ को हम लोग इंक्लूड करेंगे, तो ओवरऑल जो हम लोग का पर्सनालिटी है, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों बहुत अच्छा ब्राइट लगेगा और हम लोग बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट लगेंगे लोगों के सामने बात करने पे या फिर बहुत सारा चीज़ करने में। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अगर अच्छी लगी होगी, थोड़ा सा हेल्पफुल रही होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर आप लोगों से मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए और प्लीज़ मुझे थोड़ा सा प्यार भी दीजिए। बाय।